अब आज वाली क्लास में डिस्कस करते हैं जो अभी हमने टेस्ट अटेम्प्ट करा। तो टेस्ट में क्वेश्चंस थे 25। तो जो पर्पस है वो एग्जैक्टली इस क्वेश्चन की राइट तरीके से एग्जीक्यूशन थी और टेस्ट के एंड तक पहुंचना था। जो क्वेश्चन डाले वो बहुत डिफरेंट नहीं थे। हमने इस टेस्ट के थ्रू अब डिफरेंशिएशन भी हैंडल करी, साथ में टेंजेंट्स एंड नॉर्मल्स भी हैंडल करा, जिसमें कुछ नए नाम हमने स्कूल के बियॉन्ड जो सुने थे उनकी डिस्कशन करी। तो अब सबसे पहले ये ध्यान में रखना कि इस पूरे प्रोसेस में अब ये कहानी बढ़ती जाएगी। पता है क्या बढ़ेगा? अब से लेके मेंस तक, अभी अभी से लेके एक्चुअल एग्जाम तक क्या होगा कि हमारे माइंड में बहुत बार ये थॉट आते हैं एस्केपिज्म के। तो सबसे पहले इस इस पूरे जोन में, पूरी प्रिपरेशन के पीरियड में जो सबसे इंपॉर्टेंट टास्क है वो अपने आप को उस एस्केपिज्म वाले रूट में जाने से बचाना है। हमारे मन में जैसे जैसे हम काम करेंगे ना, बहुत बार नए नए थॉट आएंगे कि हमने तो ये कर लेना है, मैंने तो डांसर बनना है, मैंने तो सिंगर बनना है, और उस तरह के थॉट आने शुरू होंगे। वो पता है क्यों आने शुरू होते हैं? क्योंकि हम लाइफ में पहली बार राइट तरीके से चैनलाइज होना शुरू हो रहे हैं। तो जब इस तरह का प्रेशर आना शुरू हो तो अभी वाले जोन पे I can clearly understand because I have seen students कि इस तरह के पैनिक में अपने आप को रैंक को लेके अभी वरिड करने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं है। अभी काम क्या है कि अगले कुछ महीने अपने आप को माइक्रो मैनेज करो, वीकली टास्क डिसाइड करो, हफ्ते हफ्ते के, कि मेरा इस वीक में ये काम कंप्लीट होना चाहिए, इस मंथ में ये फोर वीक्स का काम मेरा कंप्लीट होना चाहिए। ऐसे अपने टारगेट्स को ब्रेक करो तो हमारा जोन बनना शुरू होगा। गड़बड़ लोग क्या करते हैं कि अपने आप को मैक्रो लेवल पे देखते हैं कि मुझे फिजिक्स इतने टाइम में ख़त्म करनी है या केमिस्ट्री इतने टाइम में ख़त्म करनी है या maths इतने टाइम में कंप्लीट करना है। तो वो राइट तरीका नहीं होता, क्योंकि उससे क्या होता है कि आप लोग अपने टारगेट्स को मिस कर जाते हो और ज़बरदस्ती एक, एक जो एज में होते हो उसमें डे ड्रीमिंग बहुत आम चीज़ है, विच इज़ गुड, बट हम लोग ये भूल जाते हैं कि वो डे ड्रीमिंग का जो बेस है वो है काम करना। तो अभी वाले जोन में जो सबसे ज़्यादा जो प्रेशर वाला टास्क रहेगा ना, जो पेनफुल रहेगा, वो एक्चुअली काम करना है। अब देखो टेस्ट आप लोगों ने दिया, हर असाइनमेंट जो आप लोग कर रहे हो तो वो सारी की सारी मैं साथ साथ सॉल्व कर रहा हूँ, तो मैं काम कर रहा हूँ। अगर मैं डे ड्रीम करने लग जाऊँ कि वो बच्चे का IIT में फर्स्ट रैंक आ जाए, इसका IIT में ये रैंक आ जाए, तो उससे कुछ नहीं होगा। मुझे साथ साथ पैरेलल काम करना पड़ेगा। तो वही साथ में काम you have to reciprocate. जो क्लासेस हम लोग कर रहे हैं अटेंड, इतनी क्लासेस क्लास में आके इतना काम हो ही नहीं सकता जितना हम घर बैठे trumath पे साथ साथ कर ले रहे हैं, वो पॉसिबल ही नहीं है। तो वो काम को साथ में करना किसने है? करना खुद ने है। याद रखना, मैंने घर जाके नहीं कान पकड़ के घुमा के बोलना कि ये काम कंप्लीट करो।
आईआईटी में सिलेक्शन में इतने सालों में मैंने आज तक कोई बच्चा नहीं देखा जो इसलिए सिलेक्ट हुआ है कि उसको उसके पेरेंट्स ने या टीचर्स ने उसके कान ज़रूरत से ज़्यादा खींचे, कभी नहीं। मतलब मैंने बहुत इंटेलिजेंट बच्चे ना सिलेक्ट होते और अबव एवरेज इंटेलिजेंस वाले बच्चे, एवरेज इंटेलिजेंस वाले बच्चे फाइनली रैंक लेते देखे हैं। और इस चीज़ को बिल्कुल ध्यान में रखना, और बहुत ऑर्डिनरली ऐसा होता है। तो सारा गेम चेंजर क्या है? Your task, your work. जितना उससे बचोगे उतना अपने करियर को आगे पुश करोगे। देखो पता है कि सक्सेस ये नहीं कि अगर अभी आईआईटी में नहीं निकले तो आगे लाइफ में सक्सेसफुल नहीं होगे, ऐसे नहीं होता। पर जो सक्सेस है वो अभी देखो पता है, मतलब मुझे ऐसा लगता है because you are at a stage जहाँ पे कि अभी बहुत सारी चीज़ें कर सकते हो, तो अपनी क्रिएटिविटी को एनहांस करो। कल को जाके नई ऐप बनाओ, नई गेम्स बनाओ, नए थॉट लाओ, नई क्रिएटिविटी लाओ दुनिया में। तो उसके लिए अभी वाले जोन पे आईआईटी या कोई भी फर्दर एग्जाम जो टारगेट कर रहे हो उसका बेनिफिट क्या होगा कि हमें उसके कॉरस्पॉन्डिंग, अपने ड्रीम के कॉरस्पॉन्डिंग राइट प्लेटफॉर्म मिलना शुरू हो जाएगा। तो उसका एडवांटेज लेने की करो। वो एडवांटेज कब बनेगा? जब अभी काम करोगे। अभी वाला काम ना, अगर, अगर मैं अपने एंड से बताऊं, this is the easiest platform to take the biggest leap. करना क्या है, घर बैठ के जो क्वेश्चंस जैसे मैं करवा रहा हूं वैसे करने हैं, काम करना है। दिन में बैठ के जितनी देर बैठ के हम लोग स्टूपिड जोन में पड़े रहते हैं ना, उतनी देर में काम करने की करो। मतलब फालतू हम लोग जितनी देर हम लोग दिन भर में नाक में उंगली डाल के बैठे रहते हैं ना, उतनी देर में हमारी क्लास अटेंड हो जाए एक्स्ट्रा। तो हम गड़बड़ क्या करते हैं कि हमें लगता है कि कोई हमारे लिए आके काम कर दे, क्वेश्चन नहीं हुआ। अब एडवांटेज क्या है कि उस क्वेश्चन को जाके रिकॉल कर सकते हो after a gap of say let's say four five days. पता है एक बड़ी इंटरेस्टिंग बात है, जब कोई टॉपिक करते हो ना, पहली बार में हमेशा जब भी मैं कोई क्वेश्चन कराऊंगा, पहली बार में हमेशा ऐसे जोन में होगे कि मेरे से नहीं होगा, मेरे से नहीं हो सकता ये क्वेश्चन, हमेशा ऐसा जोन बनेगा। और अपने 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 ना, जैसे जो टॉपिक्स हम पीछे कर चुके हैं उसमें अपने आप को ना एक बात अपने ही अपनी साइकोलॉजी को ऑब्जर्व करना, उसी काम को अब जब दोबारा देखोगे ना तो हमें लगेगा कि नहीं ये मेरे से हो सकता है, ये हो जाएगा, इसके बाद वाला नहीं होगा। तो अपने माइंड से उस फियर को ओवरकम कराना ये पार्ट ऑफ द प्रोसेस है। बिल्कुल उस जोन में आओ कि ऐसी की तैसी मेरा ये टॉपिक का क्वेश्चन होना ही चाहिए, कहीं मर्जी आ जाए। तो अपना फोकस क्या होना चाहिए? लर्निंग पे। अपना फोकस फियर पे नहीं होना चाहिए। फियर से आज तक कभी कोई नहीं निकला ना, कोई रैंक आप लोग डिसाइड कर सकते हो। जिस बच्चे का रैंक मान लो इतने इतने बढ़िया रैंक्स जिनके बने, उनमें से किसी को मैंने ये नहीं कहा था कि ये रैंक लेके आओ, उसमें से किसी बच्चे ने नहीं बोला था कि मेरा रैंक ही आएगा, उसका रैंक आया उसके लर्निंग आउटकम की वजह से। तो अपना फोकस क्लियरिटी में ये होना चाहिए पूरी तरह। अब इस क्वेश्चन में अब देखो, मतलब इसका अब देखना, ये साथ साथ क्वेश्चन डिस्कस करते हैं। मेरे सामने मैंने टेस्ट में क्वेश्चन डाला, तो इस क्वेश्चन में मैंने क्या बोला कि सिंपली एक कोई फंक्शन है सेकेंड ऑर्डर का, उस, उसका जो Derivative है एफ डबल डैश एक्स वो six times x minus one है। मेरा काम किया मैं क्वेश्चन में आंसर मार्क करूं, अगले पे चलूं।
उसका जो ग्राफ है वो पास करता है through the point two comma one और it has a tangent to the graph three x minus five. तो इसमें पहला काम पता है मेरे मन में क्या आता कि अगर एफ एक्स अगर इन चारों में से एक है तो जो उसका डबल Derivative होगा वो six times x minus one होना चाहिए। इसका नहीं है, ओरली देखो, इसको एक बार डिफ्रेंशिएट करोगे तो two times x minus one आया, एक बार और कर दोगे तो टू हो गया, तो ये ऑप्शन गलत है, मैं ऑप्शन से पकड़ा। ये है एक्स माइनस वन का होल क्यूब, इसका सिंगल Derivative क्या बना, three times x minus one का स्क्वायर, डबल क्या बना, six times x minus one, तो ये बन सकती है बात। इसका डबल Derivative बन रहा है six times x plus one, तो ये गलत है, इसका डबल Derivative कांस्टेंट आ रहा है। तो इस क्वेश्चन में मुझे आगे वाली लैंग्वेज को देखने की जरूरत ही नहीं पड़ी, इसलिए मेरा ऑप्शन, मैं एग्जाम में तो उसको स्वीटली मार्क करता और नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलता without wasting much of time. अगर ये क्वेश्चन मुझे सॉल्व करना पड़ता तो दैट वाज अ पॉसिबिलिटी, पर वो इसलिए डिस्कस कर रहे हैं कि अगर एग्जामिनर हमें क्वेश्चन ऐसे का दे देते कि मैं डायरेक्टली ऑप्शन मार्क करके ना कर पाऊं तो मैं तब भी करता, मैंने तो क्वेश्चन सॉल्व करना है। पर हमने, हमें क्या सीखना है, complete learning with complete confidence, complete learning with complete confidence. Complete confidence का मतलब क्या है, एग्जाम में मेरा क्वेश्चन होना चाहिए हर तरह की स्कीम के साथ, मुझे एग्जाम में आंसर मार्क करना है, मुझे सारी बात समझ में आती है, उसके बाद भी मुझे क्वेश्चन तेज मार्क करना है। ये टर्म है एफ डबल डैश एक्स, अगर ये है तो अगर मैं इसको एक स्टेप अगर इंटीग्रेट कर लूँ, अगर मैं इसको एक स्टेप अगर इंटीग्रेट कर लूँ तो एफ डैश एक्स क्या बन जाता, वो simply x six times x minus one, उसका six times x minus one का होल स्क्वायर बाई टू, वो आ गया three times x minus one का स्क्वायर प्लस कॉन्स्टेंट। अब मुझे क्या बताया गया कि at the point two comma one उसके टेंजेंट की इक्वेशन ये है। इसका मतलब क्या हो गया कि टू कॉमा वन जो है, इसका मतलब जब मैं एक्स, इसका जो स्लोप बना, इस लाइन का स्लोप कितना बना थ्री, जब मैं एक्स को टू डालूंगा तो वाई जो स्लोप है वाई डैश उसको थ्री आना चाहिए, तो मैंने एक्स को टू डाला तो ये थ्री बन गया प्लस सी, और ये थ्री है, वहां से सी आ गया जीरो। तो जो कर्व एफ डैश एक्स है वो simply three times x minus one का स्क्वायर हो गया। अब इसको इंटीग्रेट करो तो f, f double dash x नहीं, एफ एक्स बराबर हो गया इसका integration which is x minus one का whole cube by three, three और थ्री कैंसिल हो गए, तो एक्स माइनस वन का होल क्यूब प्लस कॉन्स्टेंट। अब ये सी कैसे निकालें, उसके लिए इस कर्व के ऊपर का पॉइंट गिवन था टू कॉमा वन, तो एक्स को टू डाल दो, वाई को वन डाल दो, वहां से सी आ जाता जो कि जीरो ही आ जाता, तो ये आंसर बनता। ये देखो ये है एग्जैक्ट मेथड, पर क्या मैंने ये लगाया? नहीं लगाया। क्यों? एग्जामिनर ने कहा कि स्कीम लगा के क्वेश्चन सॉल्व हो रहा है, कर दो तो कर दो, हमने क्यों टाइम वेस्ट करना। तो हमारा पर्पस क्या है कि हम क्वेश्चन को फटाफट मार्क करें और अगले क्वेश्चन पे चलें, क्यों टाइम बर्बाद करें अपना बिना बात के। तो this was a very, this was a very fast doable question. अगर मिस कर गए तो आसान क्वेश्चन मिस कर गए। इसमें हमें क्या बोला कि सब normal at the point this is of constant length, तो के बता दो। अब सब नॉर्मल क्या होता है, हमें सिंपली क्लैरिटी है कि सब नॉर्मल क्या होता है। ये कर्व है, ये नॉर्मल है, तो ये होता है उसका सब नॉर्मल। तो अब ये जो कर्व का स्लोप अगर वाई डैश था तो हमें क्लियर है कि ये कितना एंगल आता था, 90 माइनस थीटा, ये होता था सब नॉर्मल। ये वाई है तो वाई अपॉन सब नॉर्मल बराबर था कॉट थीटा के, tan 90 minus theta which is cot theta, वहां से सब नॉर्मल आता था y tan theta which is y y dash.
तो y इंटू वाई डैश, इसका y डैश कितना बना, सिंपली थ्री की power one minus k into k times of x की पावर k माइनस वन। देखो मैंने इसको फटाफट करने की करी, ये मुझे गिवन है कि this is of constant length, तो k कितना होगा। तो अब इसकी लेंथ के कांस्टेंट होने के लिए देखो ये तो कांस्टेंट है, y एक्चुअली कितना है, x की पावर k इंटू समथिंग। देखो मैं तेज करता हूँ, ये इसको छोड़ो, इसको क्यों लिखना। तो जो x की नेट पावर बनी वो कितनी बनी, टू के माइनस वन। उस पावर को जीरो होना चाहिए, x की पावर जीरो होगी तभी x की पावर जीरो होकर वन बन जाएगी, तो वहां से k बराबर आ गया वन बाई टू के। तो इसका ऑप्शन बना a, वन बाई टू ऑप्शन था जो कि यहाँ पे विजिबल नहीं, इसका आंसर बन गया ए। ये इस क्वेश्चन का कंप्लीट सेंस बनता। देखो सीखो, क्वेश्चन लंबे नहीं होते, कॉन्फिडेंस बढ़ाओ टॉपिक में, फिर क्वेश्चन सॉल्व हो जाते हैं। इसमें किसी ने बोला कि tangent at one comma two is parallel to the normal at the point on the curve this, then the value of a by two minus b is. अब देखो y बराबर a x square plus b x plus seven by two के। तो पहली बात तो ये कि वन कॉमा टू इस कर्व के ऊपर का पॉइंट होगा, तभी इस पर टेंजेंट बनाया, तो वन कॉमा टू इस पर डाल दो। तो टू बराबर था a plus b plus seven by two के, और जो इसका स्लोप है टेंजेंट का वो क्या बनता है, two a x plus b. Two a x plus b में एक्स को डाल दो वन, तो इसका मतलब टू ए प्लस बी, ये टेंजेंट का स्लोप बना। इसको मैंने तैयार करके यहाँ लिख लिया, बाद में देखेंगे इसका क्या करना है। माइनस टू कॉमा टू पे इस minus parallel to the normal at the point minus two comma two on this curve, तो माइनस टू कॉमा टू ये तो इस कर्व के ऊपर लाई करेगा, वो उसकी मैं टेंशन नहीं। अब इसका स्लोप निकालो, ये आ गया two x plus six, two x plus six में एक्स को माइनस टू डाला, वो आ गया minus four plus six which is two. तो नॉर्मल का टेंजेंट का स्लोप बना इस केस में two minus four plus six which is two, तो नॉर्मल का स्लोप आ गया माइनस वन बाई टू। ये बनी सेकेंड इक्वेशन। तो टू ए प्लस बी बराबर है माइनस वन बाई टू के, और यहाँ से सेकेंड इक्वेशन है, तो मुझे क्या निकालना है, a by two minus b. तो a by two minus b, पहले तो मैं देख रहा था कि मेरा क्या डायरेक्टली कहीं से निकल पा रहा है, तो डायरेक्टली नहीं निकल पा रहा, इसके से मुझे ए और बी निकालने पड़े, तो विच इज स्टिल ओके, क्योंकि सिंपली इन दोनों को अब देखो टू ए प्लस बी बराबर है माइनस वन बाई टू के, यहाँ नीचे लिखो, और ए प्लस बी बराबर है, ए प्लस बी भी बराबर है टू, ये आ गया this is minus three by two, और a plus b is two a plus b is, a plus b is minus one by two and two a plus b is minus one by two. तो अगर मैं इन दोनों को सब्ट्रैक्ट कर देता हूँ तो मेरे पास ए निकल आ गया minus one by two plus three by two which is one. तो ए आ गया वन, उसकी वैल्यू यहाँ फिल करी तो वहाँ से बी मेरे पास आ गया minus five by two, minus five by two.
तो ए बाई टू कितना बन गया, one by two minus minus five by two which is six by two which is three. Three option बन गया इसका। तो इसका कंप्लीट सेंस हमें ये करना पड़ा। देखो लेकिन एक बात याद रखना, इस क्वेश्चन में इस स्टेप पे लाने के बाद ना मेरा टारगेट ए और बी निकालना नहीं होता, मेरा टारगेट होता a by two minus B निकालना। वो डायरेक्टली नहीं बना, इसलिए मुझे ये करना पड़ा कि मैं यहाँ पे दूसरा स्टेप लूँ। पर अगर मेरा फोकस क्या होता कि मैं a by two minus B find करूँ, तो अगर a by two minus B अगर इस क्वेश्चन में डायरेक्टली आ रहा होता तो मैं डायरेक्टली निकालने की करता, पर इसमें अभी नहीं आया, नहीं आया तो कोई बात नहीं, इस क्वेश्चन में हमें वो ए और बी निकालने पड़े। तो इसीलिए मैंने निकाल के दिखाया कि हमें समझ में आया कि ऐसा नहीं होता कि कुछ बहुत अजीब हो। ए कॉमा बी इस कर्व के ऊपर का पॉइंट है, हमें बोला कि वे normal to the make curves with with equal intercepts with the axis, then value of a plus b is. इसमें मुझे लगता है कोई टर्म में शायद गड़बड़ है, पर नाइन वाई स्क्वायर अगर तो नाइन ए स्क्वायर बराबर है बी स्क्वायर के, ये मेरे को पता है, नाइन बी स्क्वायर बराबर है ए स्क्वायर के, ये हमें दिया गया। Normal to the curve makes equal intercepts with the axis, तो जिस पॉइंट पे normal to the curve equal intercept बनाता है एक्सिस के साथ, उस पॉइंट पे स्लोप कितना होता है, या वन या माइनस वन। तो सिंपली इसको डिफ्रेंशिएट करा, ये आ गया eighteen y y dash, eighteen y y dash ये बराबर हो गया, हमें विजिबल है कि eighteen into y into y dash बराबर हो गया टू एक्स के। वाई डैश हमें गिवन है कि या वन है या माइनस वन है, वहाँ से हमें क्लियरिटी है कि जो एक्स है वो कितना आ गया, वो आ गया नाइन वाई के बराबर। तो यहाँ पे एक्स बराबर आ गया नाइन वाई के, यहाँ पे डाल दो तो नाइन वाई स्क्वायर बराबर हो गया सिंपली नाइन वाई का square which is eighty one y square. इसमें इस वाले क्वेश्चन में कोई टर्म में गड़बड़ है, इस वाले क्वेश्चन में कोई टर्म में कुछ गड़बड़ है कि अदरवाइज यहाँ पे सिंपली ये तो कैंसिल हो गया, कुछ इसमें कुछ फिशी है। मैं दिया क्या गया कि एक कर्व, और इंटरेस्टिंग था ये क्वेश्चन, करने वाला ही था, पर लैंग्वेज का सेंस हम जानते थे, उसको हम अप्लाई कैसे करें, that was the basic skill. पर ये मेन से थोड़ा सा बेटर लैंग्वेज ही थी। तो हमें क्या दिया गया कि कोई कर्व है, ए वो पॉइंट है जहां पे कि ये कर्व मीट करता है। देखो इस क्वेश्चन में एक्चुअली बहुत सारी लेयर्स थी, तो उन लेयर्स को हम जानते थे, पर हम इतनी लेयर्स को एक साथ देख के पैनिक करने की करते, पर ये करने वाला क्वेश्चन था, मतलब इसमें कोई शक नहीं, डायरेक्टली नहीं हो रहा था। मीट्स द वाई एक्सिस, तो अगर ये कर्व वाई एक्सिस को मीट करता है तो पहले मुझे वो पॉइंट निकालना पड़ा। फिर उन्होंने क्या बोला, the equation of the tangent to the curve, A वाले पॉइंट पे जो नॉर्मल बने वो कर्व को दोबारा जाके मिले। ये लैंग्वेज हम जानते थे, पर हमें करना पड़ा। हर समय करते समय मेरा ध्यान इस बात में रहता है कि क्या मैं क्वेश्चन को बहुत तेज़ कर सक रहा हूँ किसी तरीके से, तो उस चीज़ का ध्यान रखेंगे साथ में। Meets it meets a y axis, तो वाई एक्सिस को मीट करता है तो एक्स जीरो होगा, एक्स को जीरो डाला, ये जीरो हो गया, ये जीरो हो गया, ये जीरो हो गया, वहाँ से वाई आ गया टू, तो मेरे पास कर्व के ऊपर का वो पॉइंट आ गया जीरो कॉमा टू। अब मुझे कहा गया कि देखो एक कर्व है, उसके ऊपर मैंने जीरो कॉमा टू पे नॉर्मल बनाया, वो नॉर्मल जाके कर्व को मीट करता है किसी और पॉइंट के ऊपर, इस पॉइंट पे टेंजेंट की इक्वेशन बनाओ।
तो अब मैं डायरेक्टली कुछ इंटरप्रेट नहीं कर पा रहा, तो ठीक है, मैं डायरेक्टली नहीं कर पा रहा interpret, that is perfectly okay. अब इसको डिफ्रेंशिएट करा, तो जब इसको डिफ्रेंशिएट करेंगे तो ये कितना आ जाएगा, fifteen a square x square plus twenty a x plus one plus two y dash. ये बनी इक्वेशन। ये अब हमें ये बराबर है ज़ीरो के, तो इस पॉइंट ज़ीरो कॉमा टू पे इसकी वैल्यू कितनी आई, एक्स को ज़ीरो डाला तो ये ज़ीरो, ये ज़ीरो, वहाँ से वाई डैश आ गया माइनस वन बाई टू। तो इस पॉइंट पे जो टेंजेंट बना उसका स्लोप है माइनस वन बाई टू, तो इस नॉर्मल का स्लोप आ गया टू, इस नॉर्मल का स्लोप आ गया टू। ये पॉइंट कितना है, ज़ीरो कॉमा टू। समझाने के लिए मान लो ये पॉइंट अगर एक्स कॉमा वाई अगर होता, ये वाला पॉइंट अगर एक्स कॉमा वाई अगर होता, तो हमें क्लियरिटी है कि simply y minus two upon x minus one, मतलब सिंपली लाइन की इक्वेशन आ गई, इस केस में हमें कोई खास हेल्प नहीं हुई। तो वहाँ से y minus two upon x minus one बराबर है टू के, वहाँ से हमें मिल गया y minus two is equal to two times of simply x minus zero, two x. तो वहाँ से एक्चुअली y बराबर आ गया टू एक्स प्लस टू के, मतलब जो ये, ये इसका जो y है वो बराबर है टू एक्स प्लस टू के। तो अगर अब मैं यहाँ पे अगर इसको डाल के देखूँ तो उससे होता क्या है, फाइव ए स्क्वायर। देखो मुझे क्या चाहिए, मुझे इस पॉइंट पे बनने वाले टेंजेंट का स्लोप चाहिए। इसका स्लोप, इस पॉइंट पे आने वाले टेंजेंट का स्लोप जो y डैश है वो एक्चुअली ये है। देखो इस पॉइंट पे y डैश कितना बनेगा, वो आएगा fifteen a square x square plus twenty a x plus one upon two with a minus sign. मुझे इस चीज़ का जवाब चाहिए, मुझे सिंपली इस टर्म की वैल्यू चाहिए इन द गिवन सिचुएशन कि ये जो, ये जो टर्म जो यहाँ जो बनी, इस टर्म की वैल्यू कितनी बनेगी इस गिवन सिचुएशन के अकॉर्डिंग। ये, ये मेरा इस क्वेश्चन में टास्क था। तो अब जब मुझे ये इस वैल्यू को ऑब्टेन करना है इस पॉइंट के ऊपर, तो अब मैं क्या करूं? तो अब डायरेक्टली यहाँ पे मेरी बात अभी एक स्टेप में नहीं बन पाई, तो ठीक है। अब यहाँ पे जो ये जो नॉर्मल बना, ये जो नॉर्मल बना, अगर मैं यहाँ पे y की जगह मान लो टू एक्स प्लस टू डालूँ, उससे कुछ हो रहा है क्या? ये आ गया फाइव ए स्क्वायर एक्स को x cube plus ten a square x square plus x plus, वहाँ से y की जगह टू एक्स प्लस टू डाल के आ गया four x plus four minus four equal to zero. ये बनी इक्वेशन। तो ये आ गया five a square x cube plus ten a square x square plus five x. तो एक तो एक्स और एक फाइव बाहर कॉमन आ रहा है, अंदर मेरे पास आ गया x square a square plus two a x plus one which is x square a square, मतलब ए एक्स प्लस वन का whole square equal to zero. ये बनी मेरे पास वैल्यू। तो वहाँ से एक्चुअली एक्स की वैल्यू आ गई, एक्स यहाँ तो ज़ीरो बना, या फिर यहाँ पे हमें यहाँ से एक्स की वैल्यू आ गई माइनस वन बाय अल्फा। तो एक्चुअली मेरे पास ये पॉइंट आ गया माइनस वन बाय ए।
x आ गया माइनस वन बाई ए, तो x अगर माइनस वन बाई ए अगर होगा तो अब मैंने उस x की जगह माइनस वन बाई ए यहाँ पे डाला, तो जब मैं x की जगह माइनस वन बाई ए डालूंगा दिखता है कि ये ए स्क्वायर स्क्वायर ये कैंसिल हो जाएगा, ये कैंसिल होके माइनस साइन बना लेगा, तो मुझे यहाँ पे मिलेगा fifteen plus one sixteen minus twenty which is minus four by two which is minus two by और बाहर माइनस, तो जो स्लोप बना वो टू आ गया। इस क्वेश्चन में इंटरेस्टिंग पार्ट क्या हुआ कि मुझे ये पॉइंट नहीं मिला, पर मुझे निकालना भी नहीं था। उन्होंने कहा कि इस पॉइंट के ऊपर जो टेंजेंट का स्लोप बनेगा वो बताओ, पर बढ़िया क्वेश्चन था, मेंस से बेटर था। तो टेंजेंट का स्लोप कितना बनेगा टू, उसके बाद हम लोग वहां से पॉइंट भी निकाल सकते थे। क्यों? जब स्लोप मेरे पास टू आ गया तो आगे सारी गेम प्ले हो सकती थी यहाँ पे उसका यूज़ करके, पर इस केस में टू स्लोप वाली लाइन थी ही केवल एक, तो इसलिए इस क्वेश्चन में तो बिल्कुल भी स्ट्रगल नहीं हुआ। तो इसका ऑप्शन सी बनता, और हमने कंप्लीटली सॉल्व भी, भी नहीं करा, उसके बाद भी ऑप्शन तक पहुंचे। ये टर्म इंटरेस्टिंग थी और बढ़िया क्वेश्चन था, मेंस में नहीं आएगा, मेंस के लेवल से ये बहुत बढ़िया था, पर इस क्वेश्चन में पता है हमारा की टेक अवे क्या होना चाहिए था, उसको समझना। देखो अब मेंस के लिए नहीं था ये क्वेश्चन कहीं से भी, और हम लोग अब जब प्रिपरेशन कर रहे हैं तो हमारा जोन पैरेलल चल रहा है साथ में, हमें टॉपिक आना चाहिए, वो चाहे मेंस का क्वेश्चन हो चाहे एडवांस का, उस बात से हमें फ़र्क नहीं पड़ता। हमें अब देखो जो, जो टाइम बेस्ड वाले टेस्ट के लिए मैंने अलॉट करा था वो थे, वो था वन आवर और क्वेश्चन दिए थे ट्वेंटी फाइव, तो हमारा कॉरस्पॉन्डिंग जो रिस्पॉन्स होना चाहिए था वो बिल्कुल इसके साथ साथ ही मैचिंग होना चाहिए था। अब देखो इस क्वेश्चन में हमें टर्म क्या गिवन थी, ये किसी ने दिया। अब इस क्वेश्चन में बोला कि एक पॉइंट पी है जिसपे कि जब हमने टेंजेंट ड्रॉ करा वो वाई एक्सिस को जाके मिलता है टी पे, तो पी टी स्क्वायर बता दो। तो अब रिकॉल करो कि इसको, इसको लेके मैंने क्या बताया है। जो बच्चा इस क्वेश्चन में गलत रूट पे जाता उसके मन में आता कि ये पॉइंट पी लो, इस पे टेंजेंट बनाओ, ये पॉइंट टी निकालो, ये पॉइंट टी निकालो, इक्वेशन ऑफ टेंजेंट फाइंड करो, ये पॉइंट टी निकालो, फिर पी टी डिस्टेंस निकालो। तो हमने ये सीखा था क्लास में कि हमें सब टेंजेंट और सब नॉर्मल जड़ से नाम समझ में आता है कि क्यों करवाए मैंने। देखो इस क्वेश्चन में एग्जामिनर ने प्ले करा और मैंने कहा हुआ है कि आईआईटी में अगर वो इस तरह का क्वेश्चन डालेंगे तो हमने ये लॉजिक अप्लाई करना है कि क्वेश्चन को तेज़ कैसे सॉल्व करें। तो मुझे ये लेंथ पीटी निकालनी थी। अब रिकॉल करो हमने क्लास में भी ऐसे के क्वेश्चंस करे हुए हैं, ये था एक्स। तो अगर मान लो कि जो टेंजेंट है उसका ये एंगल अगर मान लो थीटा है, टेंजेंट का एंगल अगर मान लो थीटा अगर है, तो मैं विजिबल है कि जो ये एंगल बना वो 90 माइनस थीटा बना, ये एंगल कितना बना 90 माइनस थीटा। तो अब x upon P T, x upon जो ये पी टी लेंथ है, हमें विजिबल है कि ये बराबर है साइन 90 माइनस थीटा के। तो x अपॉन पी टी बराबर आ गया sine 90 minus theta which is cos theta. वहां से एक्चुअली पी टी बराबर आ गया x सीकेंट थीटा के। इसमें सीकेंट थीटा क्या बना, टैन थीटा क्या है स्लोप, टैन थीटा क्या है d y by d x, tan theta कितना है d y by d x, तो सीकेंट थीटा कितना बना one plus simply d y by d x का Whole square. मुझे इस चीज़ का जवाब निकालना है, ये मेरा काम रह गया। तो इस क्वेश्चन में अब पेनफुल एस्पेक्ट क्या है, ये डी वाई बाई डी एक्स। अब इस क्वेश्चन में एक्चुअली काम खत्म नहीं हुआ था, ये था इस क्वेश्चन का इंटरेस्टिंग पार्ट। और ये, ये बात समझना, ये क्वेश्चन इसलिए अच्छा था। अब जब मेरे मन में आया, मैंने कहा इसका कोड तो मैंने क्रैक कर लिया, अब मैं फंस गया। कहाँ फंसा कि अब जब मैं इसका D Y by D X निकालने गया तो मैंने देखा ये तो पहाड़ है, ये तो बहुत टफ लग रहा है। इसका D Y by D X, अब मेरे दिमाग में स्कीम लगनी चाहिए कि मैं D Y by D X निकालते समय इसको ईजी कैसे करूँ। यही रूल है, यही आर्ट ऑफ प्रॉब्लम सॉल्विंग है कि मैं सोचूँगा कि यार मैं कहाँ, यहाँ पे कहाँ फंसूँ, मैं तो बिल्कुल राइट चल रहा हूँ। अब अगर मैं डायरेक्टली इसको डिफ्रेंशिएट करता हूँ तो ये पेनफुल है। तो इस पर अब मुझे दिमाग लगाना पड़ा कि क्या करें। तो मुझे दिखा यार ये फोर माइनस एक्स स्क्वायर, यहाँ भी फोर माइनस एक्स स्क्वायर, यहाँ भी फोर माइनस एक्स स्क्वायर। तो क्या क्लिक करता है कि एक्स को यहाँ पे, इस एक्स को अगर मैं डाल दूँ मान लो टू कॉस थीटा या टू साइन थीटा, उसका बेनिफिट क्या होता, विजिबल है कि ये टू, अगर एक्स को मैंने टू साइन थीटा डाला तो ये बन गया four minus four sine square theta, वो फोर बाहर कॉमन आके टू बन जाता, और ये two plus two cos theta, नीचे two minus two cos theta, two ऊपर नीचे कैंसिल हो जाता, सिंपल टर्म बनती थी। तो एक्स को मैंने टू साइन अल्फा ले लिया क्योंकि थीटा नाम तो मैंने यूज़ करा हुआ है। तो यहाँ से y एक्चुअली जो है वो y क्या बन गया, देखो मेरा इंटेंट क्या है, dy by D x निकालने का। उसके लिए इस क्वेश्चन को मैंने पैरामीट्रिक फॉर्म में कन्वर्ट करा। क्यों कन्वर्ट करा, ये काम की बात है, क्योंकि मुझे dy by D x easily निकालना था, मुझे पेपर में दिन नहीं लगाना पूरा। तो मैंने यहाँ पे जब ये dy by D x बनाने के लिए जब पहले y को सिंपल बनाया, ये two plus two cos theta, नीचे two minus two cos theta, two ऊपर नीचे आके कट गए, one plus cos theta, two cos square theta by two, नीचे two sine square theta by two, cancel होके सिंपली वो log cot theta by two आ गया और टू बाहर आ गया, अल्फा बाई टू, मतलब मैं बार बार इसको बाई चांस थीटा बोल ले रहा हूँ, माइनस ये बन गया four minus four sine square alpha which is actually two cos alpha, ये बन गई मेरी एक्सप्रेशन टू कॉस अल्फा, ये बनी मेरी टर्म। तो जब मैंने d y by d theta निकाला, अब मैंने simply d y by d theta निकाला, वो आ गया two upon cot theta by two into cot theta by two का derivative minus cosecant square theta by two, और नीचे कितना आ गया एक two theta alpha by two का, मैं बार बार इसको थीटा लिख ले रहा हूँ तो उसमें कंफ्यूज ना होना, और ये माइनस माइनस प्लस ये टू साइन अल्फा बन गई टर्म, ये बनी मेरी टर्म। तो अब ये बना लेने के बाद, ये बना लेने के बाद ये टर्म बनी, इसको सिंप्लीफाई कर लेते हैं थोड़ा, तो ये टू टू कैंसिल हो गया, ये आ गया simply minus cot alpha by two और ऊपर cosecant square alpha by two. इसको अगर मैं सिंप्लीफाई अगर करूँ तो ये बन गया मेरे पास सिंपली जो this is cos alpha by two upon sine alpha by two, one upon tan alpha by two भी लिख सकते हैं इसको डायरेक्टली। तो ये मेरे पास बन जाता माइनस, जब हमने d y by d alpha निकाला तो ये टर्म बन गई, देखो ये माइनस, ये जो कॉट अल्फा बाय टू है this is cos alpha by two upon sine alpha by two, ये बन गया one upon sine square alpha by two. तो डिनोमिनेटर में cos alpha by two into sine alpha by two आ गया, उसको टू से मल्टीप्लाई डिवाइड करके ये minus two by sine alpha plus two sine alpha, इसका एलसीएम लेके माइनस टू कॉमन, वो आ गया one minus sine square alpha, तो ये minus two cos square alpha upon sine alpha बना। जो d x by d alpha है वो अलग से आ गया टू कॉस अल्फा, इन दोनों को हमने डिवाइड कर दिया। तो d y by d x हमारे पास हमें विजिबल है कि टू कॉस अल्फा ऊपर नीचे कैंसिल हो जाता, वो आ गया हमारे पास सिंपली माइनस कॉट अल्फा, ये बना d y by d x. तो अब जो लेंथ ऑफ टेंजेंट है वो क्या है, x into one plus d y by d x का स्क्वायर, तो ये बन गया one plus cot square alpha which is cosecant square alpha. तो लेंथ ऑफ टेंजेंट क्या बना, एक्स कोसिकेंट अल्फा, पर एक्स खुद क्या था, वो था टू साइन अल्फा, तो डालते ही पी टी आ गया टू, पी टी का स्क्वायर आ गया फोर। तो इस क्वेश्चन का जो सेंस था वो अच्छा था, अच्छा क्वेश्चन था, मेंस के लेवल का नहीं था, लेकिन हम लोग क्लियरली इसको बोल सकते थे, हम जानते थे कि इसको डील कैसे करें। तो अगर इस क्वेश्चन में फंसे हो तो गलत नहीं है, अच्छा क्वेश्चन था। पर टेस्ट में जब हमने, हमने क्लियरली सुना है कि अगर मान लो कि मैंने 25 क्वेश्चंस का ये टेस्ट डाला, तो उन 25 में से 5 क्वेश्चंस की तो मुझे लिबर्टी है कि 5 क्वेश्चंस तो मैं ऐसे डाल सकता हूँ जो कि थोड़े ज़्यादा हमें हमारे थिंकिंग प्रोसेस को एनहांस करें। तो ये क्वेश्चन भी कंप्लीटली उसी कहानी का पार्ट था। तो इसमें पता है जो, जो मुझे समझ में आता है वो बढ़िया पार्ट क्या है इस क्वेश्चन में, अगर मैं अपने एंड से बताऊं तो मुझे ये पीटी निकालना, अगर आपने ऐसे लिखा तो ये कम, मतलब अच्छा पॉइंट है, ये हमें पहले तो ये करना चाहिए, मेंस में तक तो हम लोग यहीं पे ही अपने आप को बढ़िया वो करते। जो मेन गेम चेंजर था वो यहाँ पे ये स्टेप था, जब मैंने एक्स को टू साइन अल्फा डाला, तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है। क्यों? क्योंकि मुझे, मेरी क्रिएटिव थिंकिंग ने मुझे पुश करा कि यार इसको कैसे करें कि ये सिंपल होए, सिंपल होए। तो हमारा रूल क्या है कि क्वेश्चन को सिंपल करो। लोगों को इस बात की अकल नहीं आ पाती, वो भागते रहते हैं बिना बात के। नेक्स्ट क्वेश्चन बहुत सिंपल था, हमें किसी ने सिंपली बोला कि इसके टेंजेंट्स के बीच में एंगल निकाल दो, तो हमें विजिबल है कि सिंपली इसका डी वाई बाई डी एक्स क्या बना, टू एक्स माइनस फाइव, इसमें एक्स की वैल्यू डाली, स्लोप वन, इसका स्लोप माइनस वन, एंगल कितना आ गया पाई बाई टू। तो this was very straight forward. ये वाले में ना कोई टर्म में गड़बड़ है मेरे ख्याल से। देखो इसमें एक्स प्लस फोर वाई बराबर है फोर्टीन के, अगर ये नॉर्मल है इस कर्व के ऊपर at the point two comma three, तो पहली बात तो ये कि टू कॉमा थ्री कर्व के ऊपर लाई करेगा, तो हमने फिल कर दिया तो नाइन बराबर आ गया simply four alpha minus beta के। इससे हमें डायरेक्टली, मेरा देखो मेरा टारगेट क्या है, अल्फा प्लस बीटा निकालना, डायरेक्टली नहीं आया। अब इसको मैंने डिफ्रेंशिएट करा तो two y y dash, two y y dash बराबर आ गया टू ए एक्स के। अब मुझे नॉर्मल अगर गिवन है कि ये लाइन है तो नॉर्मल का मैंने इस लाइन का स्लोप पढ़ा, इस लाइन का स्लोप कितना है माइनस वन बाय फोर, तो जो टेंजेंट होगा उस पॉइंट पे वो वाई डैश होगा, वो कितना होगा फोर। तो टू इंटू वाई, वाई कितना है थ्री, इंटू वाई डैश फोर बराबर होना चाहिए two into alpha into x के, एक्स कितना है टू, तो वो डाला तो अल्फा सिक्स आ गया, इस अल्फा की वैल्यू को मैंने ऊपर फिल करा तो बीटा फिफ्टीन आ गया। तो इस क्वेश्चन में कोई टर्म में गड़बड़ है, अल्फा प्लस बीटा नहीं होगा, अल्फा प्लस बीटा तो यहाँ पे ट्वेंटी वन बन रहा है, तो कोई टर्म में मिसमैच होगा इस वाले क्वेश्चन में, इसमें गड़बड़ लग रही है इस स्टेज पे, तो मतलब मुझे डायरेक्टली। अब इस क्वेश्चन की भी लैंग्वेज को ऑब्जर्व करो, हमें क्या गिवन है कि एक कोई कर्व है एफ एक्स और वो ऐसे डिफाइंड है, जी एक्स जो है वो जीरो से एक्स तक एफ टी डी टी है, मतलब एफ एक्स का इंटीग्रेशन है। Let tangent to the curve C y is equal to g x at a point P whose abscissa is two cuts the x axis in point Q. Let perpendicular from Q on x axis meets the curve in point R. तो अब हमसे, चलो पहले तो उन्होंने इस क्वेश्चन में जी वन पूछा, तो जी वन का मतलब क्या बना, जीरो से लेके वन तक एफ टी डी टी। अब जीरो से वन तक एफ एक्स एक्चुअली क्या है, वन माइनस एक्स। अब वन माइनस एक्स को इंटीग्रेट कर लो, या अगर ये लाइन ही अगर बना लो तो दिखता है कि जब एक्स को जीरो फिल करो तो वाई वन आ जाता है, एक्स को फिल करो तो ये ट्रायंगल बना, इसका एरिया सिंपली क्या आ गया, ये हाफ ही बन गया, simply half base into height. तो इसका ऑप्शन तो स्ट्रेट फॉरवर्ड था। जी वन पूछा तो ये वाला पार्ट तो इसमें बिल्कुल ही स्ट्रेट फॉरवर्ड था। अब हमसे नेक्स्ट में क्या पूछा, equation of the tangent to the curve y is equal to g x at P. P हमें क्या गिवन था, एक ऐसा पॉइंट जिसपे जो एब्सिसा है वो फाइव बाई टू है। तो मुझे जब मैं इसमें जब टेंजेंट निकालना चाहता हूं एट द पॉइंट पी, तो अब इसकी लैंग्वेज को ऑब्जर्व करना कि मुझे जब टेंजेंट निकालना है तो एक्चुअली मुझे क्या निकालना है, टेंजेंट को निकालने के लिए मुझे क्या चाहिए, पॉइंट और स्लोप। तो मुझे एक तो जी ऑफ फाइव बाई टू मुझे वो पॉइंट चाहिए, एक्स तो उसका फाइव बाई टू है पर मुझे उसका वाई भी तो चाहिए। तो जी ऑफ फाइव बाई टू कैसे बनेंगे, जीरो से वन तक, वन तक देखो फाइव बाई टू कितना है, टू पॉइंट फाइव, फिर वन से लेके टू तक इंटीग्रेट करता, वन से लेके टू तक और फिर टू से लेके फाइव बाई टू तक। जीरो से वन तक ये वन माइनस एक्स ही है, उसका आंसर तो हाफ आ गया, हमने निकाला है। वन से लेके टू तक हमें कर्व देखो इस क्वेश्चन में क्या गिवन था कि वो जीरो है, तो सिंपली वो मैंने जीरो डाल दिया। और टू से लेके फाइव बाई टू तक टू माइनस एक्स का होल स्क्वायर का इंटीग्रेशन है, तो टू माइनस एक्स का होल स्क्वायर बोल दो या एक्स माइनस टू का होल स्क्वायर बोल दो, वो एक ही बात है। तो वो एक्स माइनस टू का होल क्यूब बाय थ्री आ गया, इसमें टू और फाइव बाई टू मैंने सिंपली फिल करना है। तो मेरे पास जो कॉरस्पॉन्डिंग वाई कोऑर्डिनेट है वो आ गया, वो कितना बना, सिंपली हाफ प्लस सिंपली ये बन गया five by two minus two, which is point five which is one by two का cube which is one by eight और नीचे थ्री, टू डालने पे तो ये जीरो हो जाता, तो ये आ गया वन बाई ट्वेंटी फोर। तो ये आ गया six by twelve by twenty four plus one by twenty four, तो ये आ गया थर्टीन बाई ट्वेंटी फोर। तो जो कर्व के ऊपर का पॉइंट बना फाइव बाई टू के ऊपर जी एक्स की, जो देखो equation of the tangent to the curve y is equal to g x मुझे निकालना है, तो मुझे क्या चाहिए, उस पॉइंट पे बनने वाला पॉइंट पहले और उस पॉइंट पे बनने वाले टेंजेंट का स्लोप। तो जो पॉइंट बना वो पॉइंट कितना आ गया, वो पॉइंट बना five by two comma five by two comma thirteen by twenty four, thirteen by twenty four. अब मैंने पहले तो यही ट्राई मार लिया कि इसमें से कौन सा ऑप्शन इस पॉइंट को सेटिस्फाई करता है। I am sure कि बहुत बहुत सारे ऑप्शंस तो यहीं पर रिजेक्ट हो जाते हैं। तो सिंपली थ्री वाई, अब अगर मैं टेंजेंट का स्लोप भी निकालना चाहूँ तो मुझे जी एक्स को डिफ्रेंशिएट करना है। अब जो जी एक्स है इस क्वेश्चन में, जो जी एक्स है वो ज़ीरो से एक्स तक जब मुझे ब्रेक करना है, तो अब वो जो एक्स है वो देखो इस, इस क्वेश्चन में ये भी काम की बात है, उसका उतना रोल नहीं आ रहा पर काम की बात है। इस क्वेश्चन में जब मुझे जी ऑफ एक्स जो गिवन है वो ज़ीरो से एक्स है, जिसमें एक्स जब एक्स जो है वो टू से फाइव बाई टू, मतलब वो एक्चुअली टू से थ्री के बीच में, तो मैं इसको ब्रेक करता ज़ीरो से वन, वन से टू और फिर टू से एक्स, ऐसे ब्रेक करता। अब जब मैं इसको डिफ्रेंशिएट करूंगा तो इसका derivative तो ज़ीरो हो जाएगा, इसका derivative ज़ीरो हो जाएगा। यहाँ पे सिंपली फंक्शन क्या है, टू माइनस एक्स, उसको टू माइनस टी का होल क्यूब कर लेते हैं डी टी, ये ये टर्म है, होल स्क्वायर है। तो जब मैं इसको डिफ्रेंशिएट करूंगा तो क्या बनेगा, टू माइनस एक्स का whole square, two minus x का होल स्क्वायर और साथ में टू डालने पे तो वो ज़ीरो ही आ गया, तो ये बनी टर्म। तो जो जी डैश एक्स बना वो ये बना, जिसमें जब मैंने एक्स की वैल्यू डाली फाइव बाई टू तो सिंपली कितना बन गया one by, this is simply x को फाइव बाई टू डाल के one by two minus five by two minus one by two, उसका स्क्वायर हो गया वन बाई फोर। तो ये बना मेरा स्लोप। अब वन बाई फोर स्लोप किस किस में आ रहा है, वो इस केस में एग्जामिनर ने हमें इस ऑप्शन में दिया है, बी में स्लोप नहीं, नहीं इसमें बी सी वाले ऑप्शन में स्लोप वन बाई फोर है और इस ऑप्शन में स्लोप वन बाई फोर है। तो अब मैं सिंपली ये point five by two comma thirteen by four को डाल के देख लेता कि किसमें सेटिस्फाई कर रहा है, वो इसमें सेटिस्फाई कर रहा है तो इसका ऑप्शन सी बन जाता। पर इस क्वेश्चन की लैंग्वेज में पता है अच्छा क्या था, अच्छा क्या था कि जैसे उन्होंने ऐसे की टर्म साथ में इंटीग्रेशन जैसी इन्वॉल्व कर दी ना, तो हमारा माइंड पैनिक होना शुरू हो जाता है कि एग्जामिनर ने कुछ ऐसा पूछ लिया जो कि हमारे डोमेन के बियॉन्ड है, पर उतना डोमेन के बियॉन्ड नहीं था। Theta between the angle to the tangent to the curve at the point P and R, then tan theta is equal to P वाले पॉइंट पे तो टेंजेंट का स्लोप हमने निकाल लिया वन बाय फोर, आर वाला पॉइंट इसमें अब निकाल लो जैसे हमने फर्स्ट क्वेश्चन में शुरू शुरू में करा था। तो ये क्वेश्चन भी, इसका ये पार्ट भी अच्छा है और ये कंप्लीटली एडवांस्ड के लिए था। ये वाला कंप्लीट पूरा जो हमने जो पैसेज करा ये मेंस में नहीं आएगा, मेंस के लिए ये ज़्यादा अच्छा था।
ये कंप्लीटली एडवांस के लिए था क्योंकि इसकी जो लैंग्वेज है उसकी डेप्थ ज़्यादा थी, थ्योरी ज़्यादा नहीं थी। तो ये वाला पार्ट भी कंप्लीट करो साथ साथ। इसमें हमें गिवन था कि f कोई डिफरेंशिएबल रियल वैल्यूड फंक्शन है, f of x plus y बराबर है इसके, तो f dash zero, f double dash zero, f double dash one, f double dash two, इन सब का उसने हमसे बिहेवियर पूछा। तो हमें यहाँ पे इस क्वेश्चन में, अब मेरे सामने एक क्वेश्चन आया, तो इस क्वेश्चन में अगर मैं in general f dash x का बिहेवियर अगर बनाने की कोशिश करता तो एफ डैश एक्स मुझे क्या पता है कि एफ डैश एक्स क्या होता है। सिंपली लिमिट याद करो, ऐसे क्वेश्चंस में हम क्या करते थे, या तो हम फंक्शन का कोड क्रैक करने की करते थे या फिर हम पैटर्न ब्रेक करने की करते थे। इस क्वेश्चन में मैं फटाफट ऐसे लिख लेता अपॉन एच। अब इसको मुझे तो f of x plus two y को ब्रेक करना सिखाया गया है, तो अब इसको मैं two times of h by two पढ़ सकता हूँ। क्यों मैंने पढ़ा? क्योंकि मुझे ये बताया गया है। तो ये बन गया limit h approaching zero f of x plus f of two times of which is actually f of two y, तो ये सिंपली एफ ऑफ एच ही हो गया माई, और आगे plus six times of x into y, जो वाई है वो इस केस में एच बाई टू है, into x plus two y whole divided by h, ये बनी मेरी टर्म। तो जैसे मैंने ये लिखी माइनस एफ एक्स भी आगे, तो एफ एक्स और ये माइनस एफ एक्स तो कैंसिल हो गए, तो ये बन गया एच के साथ, देखो इसके साथ कैंसिल हो गया ये वाला एच, ये बन गया थ्री, एच को जीरो डाल के तो ये आ गया थ्री एक्स स्क्वायर। तो मेरे पास अब टर्म आ गई f of h by h limit h approaching zero और साथ में प्लस थ्री एक्स स्क्वायर। तो ये in general f dash x की डेफिनेशन है। अब यहाँ पे मैं एफ ऑफ ज़ीरो निकालूं, अगर मैं एफ ऑफ ज़ीरो निकालूं तो ज़ीरो ज़ीरो डाला तो f of zero two times f of zero बराबर आ गया एफ ऑफ ज़ीरो के, वहाँ से एफ ऑफ ज़ीरो आ गया ज़ीरो। तो एफ डैश ज़ीरो अगर मैं डिफाइन करूँ तो एफ डैश ज़ीरो क्लियरली क्या बनता, वो simply f h upon h ही बन जाता। तो ये एफ डैश ज़ीरो बना हुआ है एक्चुअली। तो एफ डैश एक्स मुझे समझ में आ गया कि वो एक constant f dash zero plus three x square है, ये बनी टर्म। तो एफ डबल डैश एक्स क्या बन जाता, एफ डबल डैश एक्स बिल्कुल सेम लॉजिक से क्या बन गया, ये खत्म हो गया, ये आ गया six x. This is f double dash of x. मैंने जैसे देखो जब अब जब डिफ्रेंशिएशन हमने करा अटेम्प्ट, तो मैंने एग्जैक्टली इन क्वेश्चंस को ऐसे बोलना सिखाया था, पर ये क्वेश्चन क्यों अच्छा था, क्योंकि ये उसी लैंग्वेज को हमें, हमें बोलने से रोक देता। हम लोग नई लैंग्वेज देख के पैनिक हो जाते। तो पता है अभी, अभी इस टेस्ट की डिस्कशन में साथ में ये बात सीखो कि जो बताया है ना उसको अप्लाई करना कैसे है, वो है सही सही एक्चुअली इंप्रूवमेंट। तो अब देखो ये मैंने साथ साथ जो बताया वही करा, एफ डबल डैश एक्स कितना आ गया सिक्स एक्स, तो अपनी कहानी बन गई। एफ डबल डैश जीरो कितना आ गया zero, F double dash one कितना आ गया, फिर हमें विजिबल है कि ये तो ए पी बन गई क्लियरली। पर इस क्वेश्चन में मेन कहानी क्या थी, यहाँ तक सवाल को ला पाना, और इंटरेस्टिंग था ये वाला क्वेश्चन भी इंटरेस्टिंग था, इस टेस्ट के लिए अच्छा था, तो जो बच्चे ब्रेक कर पाए उन्होंने अच्छा स्टेप करा। फिर से कलर चेंज कर लेते हैं, बड़ी देर हो गई इसी कलर पे। अब इस क्वेश्चन में हमें दिया गया कि अगर एफ एक्स अगर एफ डैश एक्स अगर साइन ऑफ एक्स स्क्वायर और ये टर्म अगर है, तो जब हमें एफ डैश एक्स अगर ये डिफाइंड है कि वो एफ डैश एक्स अगर साइन ऑफ एक्स स्क्वायर है, f dash x sine of x square given है, तो हमें ये गिवन है, तो हमसे d y by d x पूछा है at x is equal to one, तो d y by d x actually क्या बन जाता, वो बन जाता f dash of x square plus one into x square plus one का derivative that is two x. तो अब जो एफ डैश ऑफ एक्स है वो साइन ऑफ एक्स स्क्वायर है, तो एफ डैश ऑफ टी क्या होता, साइन ऑफ टी स्क्वायर। तो f dash of x square plus one क्या होता, होता साइन ऑफ एक्स की जगह एक्स स्क्वायर प्लस वन का होल स्क्वायर, एफ ऑफ ये मैं इसको वो लिख गया सिंपली एक्स की जगह यहाँ पे इस एक्स की जगह ये completely x square plus one आ जाना है, तो sine of x square plus one का होल स्क्वायर, ये बनी टर्म इंटू टू एक्स, ये बनी एक्सप्रेशन। तो जैसे मैंने टर्म बनाई, अब यहाँ पे एक्स की वैल्यू मैंने वन फिल कर दी, तो ये आ गया वन प्लस वन टू का स्क्वायर फोर, साइन ऑफ फोर बना और बाहर क्या बना टू, तो टू साइन फोर मेरा ऑप्शन बनता जो किसी ऑप्शन है। तो ये बढ़िया था, क्यों बढ़िया था, क्योंकि वही Derivative है जो एक स्कूल के बच्चे को आता है, जो ट्वेल्थ में पढ़ने वाले हर बच्चे को आना चाहिए, वो कर पाए ना कर पाए कि वो उसकी प्रॉब्लम, पर आता है, उसको आता है। अब ये क्वेश्चन का सेंस भी एग्जैक्टली सेम तरह से ही था, देखते हैं कैसे। हमें किसी ने बोला कि एफ एक्स अगर एक डिफरेंशिएबल फंक्शन है, हमें कंफ्यूज करा, तो हम ढीठ, हम कहाँ कंफ्यूज होते हैं अब। तो अब इस क्वेश्चन में हमें किसी ने टर्म दी, ये ये देके मुझे कहा कि ये f of x of f of t square, ये एफ ऑफ, तो जब यहाँ पे d y by d t निकालो, d y by d t निकालो, वो कितना बन गया simply f dash of t cube into three t square. D x by d t निकालो, वो आ गया f dash of t square into two t, ये कैंसिल हो गया, तो सिंपली जो d y by d x है वो मेरे पास आ गया f dash of t square ऊपर f dash of t cube और साथ में इंटू थ्री बाई टू जो कि कांस्टेंट है उसको बाहर ही रख लेते हैं इंटू टी। ये बनी मेरी एक्सप्रेशन। अब मुझे क्या करना है, मुझे इसको एक बार फिर से डिफ्रेंशिएट करना है, तो मैंने सिंपली इसको एक बार फिर से डिफ्रेंशिएट करा क्योंकि मुझे d two y by d x square निकालना है। वो क्या बना, d into N dash, इसका derivative यहाँ पे यूवी रूल लगेगा, टी को डिफ्रेंशिएट करा f dash of t cube plus t into f double dash of t cube into three t square, फिर आगे सिंपली माइनस माइनस ये आ गया t into f dash of t cube, ये as it is, into f double dash of t square into two t whole divided by f dash of t square. ये बना जब मैंने इसको विद रिस्पेक्ट टू टी करा डिफ्रेंशिएट, तो याद है कि into d t by d x भी करोगे, वो कितना आ रहा है one upon simply one upon two t into f dash t square, ये और एक्स्ट्रा आना था। अब मैंने सिंपली यहाँ पे टी की वैल्यू वन फिल कर दी जैसा मुझे बोला गया था, तो डिनोमिनेटर में क्या आ गया टू टाइम्स ऑफ इसका इसका स्क्वायर था, तो ये आ गया two times of f dash one का होल क्यूब, और टर्म बन गई थ्री बाई फोर और डिनोमिनेटर में एफ डैश वन का होल क्यूब और ऊपर आ गया f dash one into simply, अब इसको सिंप्लीफाई कर लो डायरेक्टली अपनी टर्म बन गई। पर इस क्वेश्चन में जो मेन काम था वो एग्जैक्टली इस एक्सप्रेशन को जनरेट करना था। देखो अब इस, इस क्वेश्चन में ना वैसे ही अब एक, एक बेसिक सा इंसाइट था कि जब मैं इस टर्म को मैंने जब बनाया, जब मैंने ये टर्म बनाई, तो जब मैं टी को वन डालूंगा तो ये विजिबल है कि यहाँ पे एफ डैश वन बना, यहाँ पे भी एफ डैश वन बना। देखो t into f dash t cube था ना, तो ये एफ डैश वन बना, एफ डैश वन एक कॉमन आके कैंसिल हो गया, डिनोमिनेटर में एफ डैश वन का होल स्क्वायर हो गया, बाहर थ्री बाय फोर है। तो इस क्वेश्चन में मुझे क्लियर था कि अगर मैं इसको मार्क करने की तरफ चलूँ तो मैं इसको और इसको नहीं देखता, क्योंकि देखो इसके साथ फोर बाय थ्री है, तो मुझे कहीं ना कहीं अपने आप ही एग्जामिनर ने बता दिया कि देखो भाई मेरे से दो ऑप्शंस बने, चार मैं नहीं बना पाया। तो सिंपली यहाँ पे टी की वैल्यू वन डाल के इसमें ए ऑप्शन बन जाता होगा, विच इज़ ओके। पर इस क्वेश्चन में इंटरेस्टिंग पार्ट पता है क्या था कि एक बच्चा इसको देख के अपना टेस्ट देते समय अपनी साइकोलॉजी को ऑब्जर्व करो, इस क्वेश्चन में पक्का फंसते हैं बच्चे। क्यों फंसते हैं? वो कहते हैं इतनी गंदी टर्म मेरे से तो देखी नहीं जा रही। यही काम है, इसको अब अपने हाथ से ना निकालने की कोशिश करना सुनने के बाद भी, क्योंकि प्रॉब्लम यही होगी कि हमें लिखने में लगेगा कि इतनी अजीब टर्म है, वो हमें इरिटेट करेगी। ये बिल्कुल बेकार था। हमें गिवन था कि अगर ये continuous at x equal to one है तो उसमें लेफ्ट एंड राइट एलिमेंट निकाल के हमने इक्वेट कर दिए, बिल्कुल बेकार था। फिफ्टीन मैं नहीं करवा रहा डिस्कस। ये भी फिर से मैंने वही काम कराया है, रैशनल इरेशनल है तो वैल्यू फंक्शन और लिमिट को बराबर होना चाहिए, तो साइन स्क्वायर एक्स जीरो हो जाता। साइन स्क्वायर एक्स जीरो कहाँ पे होता है? एन पाई पे। तो ये दस सेकंड में होना चाहिए था ये क्वेश्चन, तो ये बहुत ही ईजी था, मैंने नंबर आपको दिए थे फ्री में। ये क्वेश्चन बहुत काम का है अगर, अगर ये मेरी बात अगर समझ में आए। ये भी मैंने कभी क्लास में बताया है, अगर याद रखना, अगर मान लो भूल गए तो अब याद रखना, बोलना मेरे साथ साथ, कि जो max of f x comma g x होता है जो max of f x comma g x होता है वो actually f x plus g x by two plus modulus of f x minus g x by two बन जाता है। देखो अगर मान लो एफ एक्स और जी एक्स में से एफ एक्स बढ़ाओ, मान लो एफ एक्स और जी एक्स में से एफ एक्स अगर मान लो बढ़ाओ, तो f x minus g x क्या बनता, पॉजिटिव। तो सिंपली मॉडुलस हट जाता, टू टू कैंसिल हो जाता, डिनोमिनेटर में टू आ जाता, जी एक्स जी एक्स कैंसिल हो जाता, सिंपली इसका आंसर क्या आता है, एफ एक्स। अगर जी एक्स बड़ा होता तो इसका आंसर इसी मशीन का आ जाता जी एक्स। ऐसे ही अगर मिन वाला फंक्शन हो तो यहाँ पे प्लस की जगह यहाँ पे माइनस साइन आ जाएगा बस। अगर यहाँ पे मिन हो तो यहाँ पे माइनस होगा। तो इस क्वेश्चन में क्या हुआ कि एग्जामिनर ने मुझे ये लैंग्वेज दी तो मैं पैनिक नहीं हुआ। देखो ये क्या दिखता है कि ये f x plus g x by two minus f x minus g x by two, तो ये min of tan x comma cot x था। तो टैन एक्स का ग्राफ अब मैं जानता हूँ, कॉट एक्स का ग्राफ मैं जानता हूँ। जीरो से पाई, पाई बाय टू तक ये रहा टैन एक्स, जीरो से लेके पाई बाय टू तक ये रहा टैन एक्स, मैंने माइनस पाई बाय टू से पाई बाय टू चलो बना दिया, ये जीरो है, ये जीरो है और ये पाई बाय टू है। अब कॉट का ग्राफ क्या होता है, जीरो पे इन्फिनिटी, और यहाँ पे ये पाई बाय टू पे ये जीरो हो जाता है कॉट का ग्राफ, फिर पाई पे ये आ गया ऐसा, ये पाई है। टैन का ग्राफ सिंपली उसके बाद यहाँ पे पाई बाय टू पे माइनस इन्फिनिटी से फिर आगे पाई पे ये जीरो हो जाता है टैन। तो क्या हमें विजिबल है कि एक पॉइंट बीच में ये आया जहाँ पे कि जो मिन वाला ग्राफ बना वो ये वाला ग्राफ बना, जो मिन वाला ग्राफ बना वो ये वाला ग्राफ बना, फिर इस पॉइंट के बाद फिर वो यहाँ पे आ गया और फिर वो ये बनना शुरू हो गया। तो हमसे पूछा गया है कि ऐसे कितने पॉइंट्स होंगे जहाँ पे कि ये कॉन्टिन्यूस तो हो लेकिन नॉन डिफरेंशिएबल हो। तो हमें दिखता है कि एक पॉइंट ये बना, एक पॉइंट ये बना, एक्चुअली एक पॉइंट ये वाला भी बना, पर यहाँ पे ये डिसकॉन्टिन्यूस है और हमें कहा गया है कि इस पॉइंट को मत लो। तो एक इंटरवल जीरो से पाई तक टू पॉइंट्स बने, तो टू और बन जाते हैं पाई से टू पाई, क्योंकि पीरियोडिक फंक्शन है। पर इस क्वेश्चन में पता है मेन काम क्या था, ये, ये अंडरस्टैंडिंग देखो ये मैंने बताई थी, तो अगर ये भूल गए तो ये फिर से अपने दिमाग को क्लिक करवाना कि ये पॉइंट मुझे पता था, ये क्वेश्चन इसलिए दिया था। अब ये बेकार है। D two x by d y square पूछा। देखो एक्चुअली मैं इस क्वेश्चन को कैसे करता कि मुझे क्लियरली पता होता है कि d two x by d y square हमने क्लास में बनाया हुआ है कि वो minus y two upon y one का क्यूब बन जाता है। तो इसमें सिंपली चाहे वाई वन निकाल दो फिर वाई टू निकाल दो और वैल्यू डाल के आंसर बना लेते। तो minus y two upon y one cube, ये रिकॉल करो, ये हमने क्लास में डेवलप करा हुआ है। तो जिस बच्चे ने ये ऐसे करा होगा उसका ये रॉकेट की स्पीड से हो गया होगा। ये इसलिए दिया था कि अगर ये याद है तो करो तेज, क्या प्रॉब्लम है।
ये अब इनवर्स का बिल्कुल सेम पैटर्न का क्वेश्चन था, हमने पहले कर रखा है। जी डैश ऑफ माइनस फोर निकालने के लिए इसमें इसको सोचते कैसे। पहला काम इस क्वेश्चन में क्या होता कि सिंपली हम लोग ये सोचते कि यहाँ पे ये माइनस फोर कब बनेगा, तो यहाँ पे सोचना था कि एफ एक्स का आंसर माइनस फोर कब आएगा। तो x cube plus four x square plus six x plus four, ये टर्म बन जाए जो कि ज़ीरो। तो इसके कॉरस्पॉन्डिंग फिर हम लोग आगे प्रोसीड कर लेते हैं, पर ये भी हम लोग को लैंग्वेज पता थी, इस पर अब ये हम लोग कर सकते थे, अगर इसको मिस कर गए तो मिस कर गए। ये क्वेश्चन बहुत बेकार था, तो ये दिया क्यों था? दिया इसलिए था क्योंकि इस क्वेश्चन में लेयरिंग बहुत थी। देखो कितनी सारी लेयर यहाँ पे क्रिएटेड हैं कि हमें लैंग्वेज में गिवन क्या है, two plus mod x minus mod of x minus one minus mod of x plus one. तो जब x minus one by two होगा, जब x minus one by two होगा तो क्या ये समझ में आता है कि x के माइनस वन बाई टू होने पे ये टर्म नेगेटिव होगी, ये टर्म भी नेगेटिव होगी, तो फंक्शन क्या होगा, टू माइनस एक्स और x माइनस वन नेगेटिव तो वो plus x minus one minus x plus one, ये बनती है टर्म जब x minus one by two होता। तो ये सिंपली क्या बन गया, ये दोनों कैंसिल हो गए, सिंपली माइनस एक्स का डेरिवेटिव क्या आ जाता, माइनस वन, तो इसका आंसर माइनस वन था। अब जब x वन बाई टू होता तो वन बाई टू होने पे ये मॉडुलस एक्स एक्स हो जाता, ये टर्म नेगेटिव होती तो ये प्लस एक्स माइनस वन हो गया, ये टर्म पॉजिटिव हो जाती माइनस एक्स माइनस वन। तो हमें दिखता है कि ये एक्स और ये एक्स कैंसिल हो गए, इसका स्लोप वन आ गया, तो इसका आंसर वन है। जब एक्स थ्री बाई टू होगा तो अब ये सारे पॉजिटिव हैं, और जब एक्स फाइव बाई टू होगा तो भी ये सारे पॉजिटिव हैं, तो उन दोनों के लिए simply x minus x cancel हो जाएगा, माइनस एक्स, तो स्लोप माइनस वन और अगले वाले का भी माइनस वन आ जाएगा, तो माइनस वन वन और फिर ये माइनस वन और माइनस वन, ये दोनों तो कैंसिल हो गए और माइनस टू आंसर आ गया। ये बना इसका ऑप्शन। तो ये क्वेश्चन क्यों अच्छा था, क्योंकि एक बच्चा अपनी सेटिंग में बैठ जाता है, उससे ये क्वेश्चन हैंडल क्यों ना होता, क्योंकि उसको पढ़ के लगता कि पता नहीं क्या पूछ लिया। देखो मैंने साथ साथ सॉल्व करा तो दिखता है कि ये कितना डूएबल था, मैंने फंक्शन नहीं क्रिएट करा, मेरे पास टाइम कहाँ है, क्वेश्चन करना है और अगले पे भागना है, तो it was a doable question, mains के लेवल का था। इसमें बोला कि एफ एक्स है cos of x square minus four times int x, तो f dash of root pi by two पूछा, तो f dash of root pi by two पूछा, तो मुझे f dash of root pi by two निकालने से पहले, अब जो पहली जो इसमें काम की बात थी वो ये कि क्या ये समझ में आता है कि जो जिंटेक्स है वो मेरे माइंड में कंफ्यूजन आती कि ये तो प्रॉब्लम क्रिएट करेगा। Int x is a, int x is a constant term, int x is a constant term. वैसे तो इस क्वेश्चन में जब ये दिया गया कि एक्स जीरो से वन के बीच में, तो जिंटेक्स एक्चुअली जीरो था, बेवकूफ़ बनाया, तो जो एफ डैश एक्स था वो एक्चुअली क्या बन गया, सिंपली minus sine of x square into two x, ये बन गई मेरे टर्म। एक्स को मैंने सिंपली डाल दिया यहाँ पे रूट पाई बाय टू, तो ये क्या बन गया pi by four minus sine of f, ये डायरेक्टली टर्म क्या बन गई अपने पास sine of pi by four which is one by root two, और ये साथ में वो टर्म उसकी मैच करके, तो इसमें कोई ट्रिक नहीं थी। ये आ गया minus one by root two into two into root pi by, तो minus of root pi by root two, इसका ए ऑप्शन बन गया। तो ये बहुत तेज़ होने वाला था। इसमें जो अपना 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 टेस्ट देते समय अपना बिहेवियर याद करना। इस क्वेश्चन में मुझे पता था कि क्यों फंसोगे, इसलिए फंसते बच्चे, कहते हैं ये कहाँ से आ गया, ये क्या नई बीमारी डाल दी इस क्वेश्चन में। तो हमने ये समझना था कि कुछ नया नहीं हो सकता। तो उस समय अगर इस क्वेश्चन में पैनिक हुए तो अपना बिहेवियर नोटिस करो, क्वेश्चंस को मत नोटिस करो, how you are reacting that is to be noticed. अभी इनवर्स में हमने बहुत कहानी करी है, तो इसको बिल्कुल सेम तरीके से फिर से डील करो। इसमें सिंपली सीरीज लगानी थी, बस थोड़ी बहुत ट्रिक थी, वो भी इंटरेस्टिंग थी, ऐसी बात नहीं कि इसको कैसे हैंडल करते। जैसे इस क्वेश्चन में ना आप देखो, हैंडल करने के भी इसको भी बहुत सारे तरीके थे। एक तरीका था कि मैं डायरेक्टली इस क्वेश्चन में सीरीज में जंप मार दूँ, दूसरा तरीका था कि मैं इसको सिंपल से सिंपल कैसे बनाऊँ। तो अब मेरे मन में ये थॉट आता है, मुझे बताना कि इसमें कुछ और अगर बेटर ऐड कर पाते हो तो। मेरे मन में ये आता है कि देखो यहाँ पे secant x minus tan x है, जो ये जो ये वाला जो पार्ट है इसमें मुझे दिखता है कि अगर मैं यहाँ पे इसमें से ई की पावर एक्स अगर कॉमन ले लूँ तो यहाँ पे पावर में tan x minus x minus one बन जाता और नीचे tan x minus x हो जाता, ये बन जाती टर्म। इतने को देखो बस, इतने पार्ट को। तो अब ये e की पावर ज़ीरो माइनस वन अपॉन वही वाला ज़ीरो बन गया, तो ये तो वन हो गया, और x को ज़ीरो डाला तो ये वन हो गया, तो इसका मतलब ये इत वाले पार्ट की लिमिट तो वन आ गई। अब मेरे पास बचा ये वाला पार्ट सॉल्व करना, ये बना log of secant x plus tan x और आगे ये टर्म है। तो अब जब मैंने x को ज़ीरो डाला, अब मैं x के अंदर यहाँ पे ज़ीरो डाल रहा हूँ लॉग के अंदर, तो जब मैंने x के अंदर ज़ीरो डाला तो लॉग वाली टर्म का रिजल्ट क्या आ रहा है, वो आ रहा है secant zero that is one, तो ये लॉग के अंदर वन बन रहा है। तो ऐसे क्वेश्चंस में क्या सिखाया गया है कि इसमें वन ऐड करो, वन सब्ट्रैक्ट करो, या फिर सिंपली बाद वाले पार्ट को डिफ्रेंशिएट कर लो। ये बन गया one upon secant x plus tan x और इसका derivative secant x tan x plus secant square x minus फिर आगे वन माइनस वन और नीचे कितना आ गया secant square x minus one, ये बनी मेरी टर्म। तो ये मुझे क्या दे गया, simply this is secant x plus secant x plus secant square x minus secant x minus tan x, secant x plus tan x नीचे आके तो वन हो जाता, तो मेरे पास टर्म रह गई secant x tan x Minus secant x plus secant square x minus tan x, ये बनी एक्सप्रेशन। तो अब हमें विजिबल है कि अगर मैं इन दोनों में से अगर चाहूँ तो tan x common ले सकते थे, अंदर आ जाता secant x minus one minus plus secant x common, यहाँ पे भी आ गया सीकेंट x minus one, तो सीकेंट x minus one इसमें कॉमन आ गया, डिनोमिनेटर में secant square x minus one है वो फैक्टराइज हो रहा है secant x minus one into secant x plus one, secant x minus one cancel कर दो, ऊपर आ गया secant x plus tan x, x को जीरो डालो वो आ गया वन, नीचे सीकेंट एक्स प्लस वन वो बना टू, वन बाई टू और ये वन पहले था तो थ्री बाई टू उसका ऑप्शन बन जाता, ठीक है। पर ये बहुत अच्छा क्वेश्चन था लिमिट्स का, ये अच्छा क्वेश्चन था, मेन से ये ज़्यादा अच्छा था, तो ये लिमिट्स का एडवांस के लेवल का क्वेश्चन था। पर इसको करने में नोटिस करो कि मैंने इसको तोड़ा कैसे, क्या क्या बताया लिमिट्स में कि क्या होता है कि हमने हमने अलग-अलग फॉर्मेट करे, हमने वो नहीं याद रखने होते, हमने ये याद रखना होता है कि क्वेश्चन को जब हमारे सामने सवाल आएगा तो उसमें हमने क्या कोड अप्लाई करें जिससे कि मेरा वो वाला क्वेश्चन वहाँ पे ब्रेक होए, मतलब जो जो मेथड्स बताए वो क्यों बताए कि सबसे तेज़ कैसे हो सकता है। ये भी उसी का ही एक और फॉर्म था, इसको भी अब कैसे डील करा वो भी अपनी मर्जी थी। देखो अब इस क्वेश्चन में अगर मुझे देख के दिख रहा है कि अगर मैं यहाँ पे डायरेक्टली डिफ्रेंशिएट करूँ फिर तो पेपर अपना नहीं हो सकता कंप्लीट। अब मेरे मन में वैसे एक थॉट आया कि अगर मैं इन दोनों को स्क्वायर करके अगर ऐड कराता हूँ या स्क्वायर करके अगर सब्ट्रैक्ट कराता हूँ, तो अगर मैं इन दोनों को अगर यहाँ पे मान लो रूट ना होता तो ये सिंपली क्या बन जाता टू वाई। तो बड़े बड़े काम की बात है, इसको नोटिस करना, x plus y minus y minus x, अगर मैं इसको फैक्टराइज कर लूँ, सोचो कि ये a square minus b square लिखा हुआ है, तो ये बन जाता है root x plus y, x plus y minus y minus x, actually ये क्या लिखा हुआ है टू एक्स, ये बराबर है टू एक्स के, तो ये बराबर हो गया root x plus y plus root y minus x into root x plus y minus root y minus x, ये कितने के बराबर है टू एक्स के। अब ये मुझे बताया गया है कि ये तो फाइव है, तो ये अगर फाइव है तो वहाँ से मुझे मिल गया कि root x plus y minus root y minus x ये बराबर हो गया टू एक्स अपॉन फाइव के। अब अगर मैं इन दोनों को ऐड करा लूँ तो इस क्वेश्चन में सारी गेम एक्चुअली यहाँ पे थी। जब मैंने इन दोनों को ऐड कराया तो two times of root x plus y बराबर आ गया simply five plus two x by five के। अब इसकी कर लो स्क्वायरिंग। तो ये क्वेश्चन इंटरेस्टिंग था पर अलग रीज़न से। अलग रीज़न क्या था कि यहाँ पे हमें प्री सिंप्लीफाई करना डिफरेंट लगता, पर मैंने कहाँ बताया है, स्कूल की कॉपी में, रेगुलर सिलेबस में। हमें उस समय उसकी इंपॉर्टेंस समझ नहीं आती, पर उसके बाहर का काम नहीं है। अब देखो ये टर्म बनी, ये सिंपली क्या बन गया, इसकी स्क्वायर, ये सिंपली यहाँ पे टू को नीचे ले जाओ तो फाइव बाई टू बन गया, प्लस ये बन गया x by five, this is root of x plus y, इसकी स्क्वायरिंग करी तो एक्स प्लस वाई बराबर आ गया इसका स्क्वायर, तो वाई आ गया five by two plus x by five का square minus x, y simple सा आ गया तो d two y by d x square निकालना, उसके बाद कोई काम नहीं है, बहुत स्ट्रेट फॉरवर्ड है। मेन काम इस क्वेश्चन में क्या था कि सवाल को यहाँ तक ला सको, तो उसके बाद इसका डायरेक्टली ऑप्शन बन जाता जो कि सी बनता होगा। तो इस क्वेश्चन में जो बच्चा इसको डायरेक्टली करने गया उसका नहीं होना था, जो बच्चे ने इसको डायरेक्टली करने की सोची वो फंस जाता। जिसने स्क्वायरिंग करके भी, वैसे मुझे एक ऑप्शन यहाँ पे स्क्वायरिंग करके करना भी लग रहा है विच वॉज ऑल्सो गुड, पर ये बहुत फास्ट रूट था। और ये पता है कहाँ से ओरिजिनेटेड है, कभी ना ये टेंथ में ऐसे क्वेश्चंस क्वाड्रेटिक इक्वेशंस में होते थे, तो ये एग्जैक्टली वहाँ से ओरिजिनेटेड है, टेंथ से, टेंथ के कभी क्वाड्रेटिक इक्वेशंस वाले टर्म से। पर चलो ये वाला टेस्ट जो पिछला टेस्ट दिया उनसे ज़्यादा अच्छा था। तो इस टेस्ट में अगर हमने डिसेंटली स्कोर करा है और जेन्युइनली स्कोर करा है, कोई ठगी नहीं मारी, कोई गड़बड़ नहीं करी, तो इस टेस्ट में जो हमने स्कोर अटेन करा दैट इज़ गुड। पर इन क्वेश्चंस को ना, इनको सुनना बहुत ज़रूरी है कि अगर मेरे सामने अब आए तो मैं अब कर पाऊँ। पहली बार में नहीं हुआ उसमें मुझे प्रॉब्लम नहीं है, दूसरी बार में तो सही करो। पहली बार में नहीं हुआ कोई प्रॉब्लम नहीं, अब बोल, बोल सुनने के बाद तो अपने माइंड में लाओ ये पिक्चर कि ऐसे बोल सकते थे। चलो अब इसके बाद, इसके बाद वाली कहानी के लिए अपने आप को रेडी करो।